नमस्कार दोस्तों नमस्ति के वेई प्यूटीब चले में अपका शौगत है और आज के वीडियो में आप लोगों बताने जा रहे हैं कि डी एलेड का जो परिक्षा का तीथी था उसमें संसोधित कर दिया गया है और सत्र जो पर्थम था और दूतिय था दोनों के एकजामों जो तीथी में संसोधित करके जारि किया गया जैसे कि आप देख रहे हैं कि आ गया है बिहार विद्धियाले परिक्षा समीटी पतर द्वारा और यहां बताया जा रहा है आप देख लेंगे ध्यान से पढ़ भी लेंगे और हम पढ़के बता भी दे रहा है कि डिलेड 722 22 के बिद्यार्थियों के दूतिये वर्स एयों सत्र दोहजार तेश पचीस के बिद्यार्थियों के पर्थम वर्स की परिक्षा आयोजित करते हुए जुलाई 2024 तक इन दोनों परिक्षाओं का परिक्षा फल जारी करने का BSAV ने रखा लक्ष मतलब 2024 तक जुलाई के आपका रिजल्ट और परिनाम जारी कर दे जगा या पर्थम वर्सो या दूतिय वर्सो दोनों का अब किस कारण से हो रहा है यह तीथी में संसो दित इसके बारे में बताया गया है आप यहां ध्यान से पढ़ेंगे तो मिल जाएगा कि बिहार परिक्षा सम्यति दूआरा चार दिसंबर 2023 को बर्स 2024 में आयोजित की जाने वाली परिक्षा बार्सी कलेंडर जारी कर दिया गया था इसके तहट दिलेड सत्र दोहजार 22 के दूटिय वर्स एवं सत्र दोहजार तेईस पचीस के पर्थम वर्स परिक्षा आयोजित करने के संबंध में विभीन नित्ति थिया जारी की गई थी तया था इन दोनों परिक्षाओं का परिक्षा फ़ल प्रकासन जो था वो सितमबर 2024 तक किया जाना निर्धारित किया गया था लेकिन इसमें परिवर्तित कीया गया है किस कारण से? यह बता रहा है राज्य में अगस्त दुहजार चौविस में त्रित्य चरण के सिक्षक भरती परिक्षा आयोजित किये जाने के मध्य नजर को रखते हुए समेती दोरा उक्त विद्यार्थियों में आंसिक परिवर्तन करते हुए जुलाई दोजर चौविस माह तक डियलेड के दोनों सत्रो के परिक्षा फल का परकासन किये जाने का लक्ष रखया है मतलब पहले जो दात्ती थी वो सितमर दूजर चौविस तक था जिसी तमर दूजर चौविस में रिजल्ट जारी कर दिये जागा जो दूतिय वर्स के एक्जाम देने वाले हैं लेकिन बीच में क्या हो रहा है कि अगस्त दूजर चौविस में होने वाला है तिरितिये चरन के सिक्षक भरती तो उसमें वे लोग नहीं भाग ले सकते हैं इसलिए उस तिथी को घटा दिया गया है कि लोग जो भी पास करेंगे वो जो अगस्त में अगस्त दूजर चौविस में तिरितिये चरन के इसमें यो भाग ले सकें इसके लिए तीथी में संसोधीत किया गया है और यहां बताया गया है कि जन्वरी माह में क्या क्या हो गा जन्वरी माह में जो है डीलेड कोर्स जो है दीलेड कुर्स हेतू सत्र तैईश यानि 2023 पचीस में नमांकित परशिक्षोंग का ओनलाइन जारी किया गया है 24 जनवरी 2024 से 6 फरवर 2024 तक वहीं आप फरवरी में देखेंगे तो फरवरी में आपका होगा मूल पंजियन समेथी के वेपसाइड पर जारी करना यानि जो मूल पंजियन होता है वो समेथी के वेपसाइड पर जारी कर दिया जाएगा उसमें जो है महाविद इसके साथ ही आप आएंगे मई में तब मई में क्या है सेंधातिक परिक्षा का मूल परवेश पत्र डाउनलोड करने सिक्षन संस्थानों के प्रचारे द्वारा उसे डाउनलोड करने एवां परिक्षारतियों को वित्रित करने कीती थी परिक्षा कारिस्क्राम का परसारन यह तद अनुसार विग्यप्ति प्रकासित करने की थी मतलब जो यहां पे है मई में आपका एड्मिट का डाउनलोड है यानि सत्र फर्थम वर्स और सत्र दूतिय वर्स यानि सत्र में जो दो भी है 22 वाले है और 23 वाले दोनों का यहां पे बताया जा रहे है कि इस मह में यानि मही मह में आपका एड्मिट काड़ा जागा तो पहले ती थी था वो था यह वाला 26 जून इसे कैंसल करके अब 12 मही कर दिया गया यानि 12 मही को आपका एड्मिट काड़ा जागा मौई जुन में आप देखेंगे तो मौई जुन में दिया है डी एलेड फेस टू फेस एक्जाम वाले जो है इसमें दिया है सक्तर 2035 के पर्थम वर्स एह हम सक्तर 222 के दूतिय वर्स के परिक्शा कीती थी जो था वो पहले था इस तरीका से 10 जूलाई से 16 जूलाई थक पर्थम वर्षक था और 18 जूलाई से 22 जूलाई थक दूतिय था दूतिय वर्षक लेकिन इसे कैंसल कर दिया गया है और लगा दिया गया है कि पर्थम वर्षका जो एक्जाम है वो है एक जून से लेकर के साथ जून के भीश होगा वहीं दूतिय परस का जो है वो होगा 27 मई से 30 मई तक और लाश्ट जूलाई मुन्थ में क्या किया गया है जो परिक्षा फल का प्रकासन होगा वो जारी किया जाएगा जो तिथी था सितंबर 2024 इसे कैंसल कर दिया गया है अब जूलाई 2024 तक आपका परिक्षा फल जारी कर दिया जाएगा और आगस्त में जो त्रितिय चरण का सिक्षक भरती आने वाला है उसमें आप eligible हो सकते हैं इसके लिए यह सारे तिथी में परिवार्थन किया गया है तो आसा एक इस वीडियो के मैधिम से आप समझ गया होगे कि आपके जो परिक्षा तिथी में संसुथित हुआ है यह एक grow से है और कैसे कैसे आपको इसके अनुसर तैयारी करना है और कैसे कैसे अपके कोलेज में जाना आना है इस सारे चीज़ हम समझ गए होगे तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए जनकर के साथ तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद